नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर। MBN Network पे आप सभी लोगों का बहुत स्वागत है। दोस्तों, दिल्ली संभाली नहीं जा रही है और दिल्ली के लोग प्यास की वजह से टैंकरों के पीछे भाग रहे हैं, एक-एक बूंद पानी के लिए तरस रहे हैं और sanjaysingh ने एक नया शिगुफा छेड़ दिया है। sanjaysingh का अगला प्लान क्या है? sanjaysingh किस तरीके से केजरीवाल को पटकनी देने के लिए तैयारी कर रहे हैं, इसी पर बात करते हैं। और ये भी बात होगी कि किस तरीके से टैंकर माफिया जो है उसको अपने गले से उतार के दूसरे के गले में डाल दिया गया है। तो arvindkejriwal इस समय जेल में है, शराब घोटाले में जेल में है वो, और अभी बाहर आने की कोई दूर-दूर तक संभावना भी नजर नहीं आ रही है। तो sanjaysingh कैसे अपनी नेतागिरी चलाएं? तो उनका जो नया शिगुफा है वो ये है कि वो अब ये कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी बिहार से चुनाव लड़ेगी। सुना आपने क्या प्लान है उनका? यानी कि दिल्ली में फेल हो गई, पंजाब में फेल हो गई, गुजरात में फेल हो गई, जहां-जहां इसने पैर जमाए वहां-वहां से इनके पैर खिसक गए, इनके पैरों के नीचे से जमीन खिसक गई। लेकिन अब ये अपने पैर बिहार में जमाने की सोच रहे हैं। अब बिहार में चुनाव लड़ेंगे, कितनी सीटों पर लड़ेंगे ये इस बात पे गोल मार गए हैं वो। लेकिन अगर सच में चुनाव लड़ रहे हैं तो आप ये समझ लीजिए कि एक और क्रांति होने जा रही है आम आदमी पार्टी में। ये नहीं कि आम आदमी पार्टी बिहार में किसी को डेंट करने जा रही है, नहीं, बिल्कुल नहीं, इतनी तो इनमें हिम्मत ही नहीं है। बल्कि sanjaysingh सीएम arvindkejriwal की खटिया खड़ी करने की सोच रहे हैं। और जो उनके अंदर कीड़ा कुलबुला रहा है वो केजरीवाल को कुतर देगा या फिर sanjaysingh ही निपट लेंगे। अब देखिए, ये तो वक्त बताएगा, लेकिन आप ये देख लीजिए कि लोकसभा चुनाव में करारी शिक-, शिकस्त झेलने के बाद arvindkejriwal की आम आदमी पार्टी ने दिल्ली में कांग्रेस के साथ गठबंधन खत्म कर लिया और इस तरीके से उसने खुद को इंडिया अलायंस से अलग कर लिया। और पार्टी की ओर से इसका ऐलान भी कर दिया गया है कि ये जो उनका एक अफेयर था ये सिर्फ और सिर्फ चुनाव भर के लिए था, अब उनके आपस में कोई रिलेशनशिप नहीं है। लेकिन अब राष्ट्रीय स्तर पे अपनी पहचान बनाने के लिए पार्टी हाथ पैर मार रही है।
दिल्ली की जनता शायद विधानसभा में इन्हें उखाड़ फेंकेगी, ये आभास इन्हें अभी से हो गया है, या फिर Sanjay singh केजरीवाल को उखाड़ने का प्लान कर रहे हैं। लेकिन जो खबरें आ रही हैं वो खबरें बड़ी दिलचस्प हैं। केजरीवाल की पार्टी बिहार में चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है और आपके राज्यसभा सांसद संजय कुमार सिंह इसकी घोषणा कर रहे हैं और लोगों से ये बतियाते फिर रहे हैं कि वो विधानसभा चुनाव में अपनी किस्मत आजमाने जा रहे हैं। यानी कि आम आदमी पार्टी बिहार में विधानसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है इन नटशेल, और पार्टी ने चुनाव की तैयारी शुरू कर दी है, ये भी उन्होंने कह दिया है। और इस दौरान उन्होंने बिहार में सरकार बनाने का दावा भी ठोक दिया है। देखिए इनकी गाड़ी कितनी तेज चल रही है। और ये भी कहा है कि बिहार विधानसभा चुनाव के बाद बिहार की जनता को ठीक उसी तरीके से गुड गवर्नेंस के लाभ मिलेंगे जिस तरीके से दिल्ली को मिले हैं। अब पहले तो दोस्तों आप यही समझ लीजिए कि इन्होंने दिल्ली को क्या दिया है। फ्री बिजली दी है, लेकिन बिजली है लेकिन बिजली इनको मिलती नहीं है दिल्ली वासियों को। तो जब बिजली है ही नहीं तो बिजली क्या देंगे ये? अब पानी पे आ जाइए। पानी का आपको पता ही है कितनी मारामारी चल रही है। पानी के लिए एक जंग लड़ने जैसा काम हो गया है दिल्ली में। और ये क्या सपने सजो रहे हैं कि ये लालू को, नीतीश कुमार को शायद से अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं, लालू यादव को, नीतीश कुमार को। वैसे नीतीश कुमार और लालू यादव के साथ इंडिया अलायंस में ये साथी सहयोगी रहे हैं, लेकिन अब बिहार में अपनी सरकार बनाने की तैयारी कर रहे हैं तो सब कुछ भाड़ में जाए इनकी वजह से। और आप इसको इस तरीके से समझिए, दिल्ली में भी 2025 में चुनाव होने हैं और आम आदमी पार्टी की सबसे बड़ी परेशानी ये है कि उनके नेता यानी कि उनके सुप्रीमो मुख्यमंत्री arvindkejriwal जेल जा चुके हैं। और जेल जाने से पहले उन्होंने जो 21 दिन का उनका पैरोल कहिए, उनको अंतरिम जमानत कहिए, उसमें जो उन्होंने खेल खराब किया है उसकी भरपाई शायद ही अब हो सके। 21 दिन उन्होंने ऐसे कर दिए कि अपने लिए बहुत सारे खड्डे खोद लिए। केजरीवाल अपनी खराब सेहत का हवाला देकर के अपनी अंतरिम जमानत को एक्सटेंड करवाना चाह रहे थे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। राउज एवेन्यू कोर्ट ने मेडिकल ग्राउंड पर arvindkejriwal की जमानत को खारिज कर दिया।
अब अदालत ने चौबीस चौदह दिन की न्यायिक हिरासत उनकी बढ़ा दी है। उन्नीस जून तक उनको जेल में ही रहना पड़ेगा, उसके बाद फिर एक्सटेंड होती रहेगी उनकी जो हिरासत है। इस तरीके से सालों साल निकल जाते हैं और जेल से आने आने के उनके आसार भी बहुत कम हैं। इसलिए इसलिए दोस्तों ध्यान से आप मेरी बात को समझिए कि sanjaysingh के लिए वो समझ रहे हैं कि ये उनके लिए बेहतरीन समय है और वो अपने लिए ज़मीन तैयार कर रहे हैं। लेकिन अच्छा होता अगर sanjaysingh दिल्ली की जनता के लिए सोचते बजाय बिहार में जाने के। अब आप ये देखिए कि दिल्ली की हालत इस समय क्या है, पानी नहीं है और बुधवार को करीब करीब तीन घंटे वहाँ लाइट नहीं रही। तो ऐसे हालात में इनको दिल्ली के लोगों का सोचना चाहिए या कि इनको बिहार में जाकर के अपनी राजनीति चमकाने के लिए सोचना चाहिए। और गुरुवार को atishimarlena राघव चड्ढा के साथ केजरीवाल से मिलती हैं जेल में जाकर के। इस बार ऐसा सुना गया है कि उनकी जो मुलाकात हुई है वो वन टू वन हुई है। जो वेटिंग रूम्स होते हैं जेल में, मुलाकाती रूम जिसे कहते हैं, वहाँ पे उनकी बातचीत हुई है। दिल्ली वालों की प्यास की बात हुई है, ऐसा बताया जा रहा है। लेकिन असलियत क्या है वो आतिशी ने नहीं बताई है। असलियत ये है कि कोर्ट ने दिल्ली सरकार को हल्फनामा देने के लिए कहा है। क्यों? ये पूछा है कि टैंकर माफिया क्यों चोरी कर रहे हैं, क्यों आपने इस तरफ अभी तक ध्यान नहीं दिया, क्यों इसका संज्ञान नहीं लिया। अब समझने की बात यह है कि चोरी तो खुद arvindkejriwal करवा रहे हैं, इसलिए हल्फनामा क्या देना है, इसमें तो राय फिर केजरीवाल की ही चलेगी ना। तो टैंकर माफिया आज से नहीं, पिछले दस सालों से केजरीवाल की छत्रछाया में चल रहा है। और atishimarlena क्या कहती हैं ये भी आप देखिए। अच्छा, एक और बात है, अब क्या फैलाया जा रहा है? अब फैलाया ये जा रहा है कि जो टैंकर माफिया है वो जमुना के उस पार, यानी कि हरियाणा गवर्नमेंट उन टैंकर्स को ऑपरेट कर रही है, दिल्ली सरकार का इससे कोई मतलब नहीं है। ये बात क्यों पैदा होती है? क्योंकि supremecourt में जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा और जस्टिस प्रसन्ना वराले की जो वेकेशन पीठ है इस मामले की सुनवाई कर रही है और अभी सुनवाई चल रही है इसमें, बाकायदा इसमें हल्फनामा वगैरह मांगा गया है और भी कई सारे चीज़ें मांगी गई हैं इसमें। तो supremecourt ने इस केस की सुनवाई करते हुए पानी की समस्या को लेकर के मुख्य सचिव को भी तलब किया है और हल्फनामा दायर करने के लिए आतिशी को बोला है। जल मंत्री चूंकि आतिशी हैं, हालांकि आतिशी के पास कई और सत्रह अठारह विभाग हैं, लेकिन फिलहाल जो पेयजल की समस्या है वो इस समय सबसे बड़ी समस्या है, तो उसके लिए हल्फनामा तैयार करना होगा। और supremecourt ने ये कहा है कि हरियाणा के पास जो भी पानी था वो दिल्ली आ चुका है, जबकि दिल्ली का दावा है कि हिमाचल प्रदेश ने उसके लिए एक सौ क्यूसेक पानी छोड़ा है, लेकिन हरियाणा कह रहा है कि उसके पास और पानी है ही नहीं। इसी मामले को लेकर के supremecourt में सुनवाई चल रही है, जिसके बाद supremecourt ने दिल्ली सरकार को अब पूरी तरह से घेर लिया है। उनके पास जान बचाने के लिए अब रास्ता उन्हें नजर नहीं आ रहा। एक और बात, एक और अपडेट आ रहा है हिमाचल से। अब ये एक राजनीति शुरू हो गई है। हिमाचल ने कहा है कि उनके पास अब दिल्ली के लिए पानी नहीं है और इस समय हालात ये है कि पुलिस वाले मुनक नहर पे पहरेदारी कर कर रहे हैं ताकि वहां से पानी चोरी ना हो जाए। लेकिन ये अभी चोरी के ऊपर पहरेदारी क्यों शुरू हुई है, इससे पहले क्यों नहीं? इसका सवाल, ये जो सवाल है, इसका भी तो जवाब देखना चाहिए ना। मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से चोरी तो हो ही रही है, वो आप देख रहे हैं किस तरीके से आ, चोरी हो रही है और किस तरीके से वेस्टेज हो रही है। मैंने आपको दो दिन पहले भी ये वीडियो दिखा, ये वीडियो दिखाना जरूरी है कि आप चीजों को समझ सकें।
बता दूं, ये नाली नहीं है। तकरीबन हम लोग तीन किलोमीटर, हमारी पूरी टीम तीन किलोमीटर चल के पाइपलाइन के थ्रू आई है, क्योंकि लगातार हम देख रहे हैं कि आम आदमी पार्टी और दिल्ली के जितने भी नेता हैं वो ये कह रहे हैं कि हमें पानी नहीं मिल रहा, हरियाणा पानी दे, इसने पानी रोक रखा है। तो वो आपको दिखाने के लिए मैं आज यहाँ आया हूं। आप इधर देखिए, ये एक दूसरा पाइपलाइन पानी है, इसके थ्रू आपको दक्षिणी दिल्ली को पानी जाता है और ये अंदर से लीकेज है। कितना तेज लीकेज है आप अंदाजा लगा, बिल्कुल साफ पानी, क्लीन पानी है। ये बिल्कुल अंदर से आप देख रहे होंगे ये पाइपलाइन का लीकेज है और इसकी मरम्मती पिछले 10-12 साल से नहीं की गई है। ये बात मैं नहीं, यहाँ के स्थानीय लोग, यहाँ ये बात मैं नहीं, यहाँ के स्थानीय लोग भी कहते हैं। और इनका कहना है कि सारा पानी यहाँ से, नाला भी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। और आपको मैं बताऊं कि पूरे क्षेत्र में, पूरे क्षेत्र में ऐसे, दिव्यांशु जी आप एक बार इधर आइए, पूरे क्षेत्र में ऐसे तीन किलोमीटर जब हम चल के आए पाइपलाइन के थ्रू, तो पूरे तीन किलोमीटर के रेंज में हमें अस्सी के करीब ऐसे लीकेज पॉइंट दिखे हैं। आपको आगे भी मैं दिखाता हूं, देखिए जैसे ये एक एक लीकेज पॉइंट है, ये दूसरा लीकेज पॉइंट आपको मैं दिखाता हूँ, ये दूसरी पाइप से है, ये दूसरा लीकेज पॉइंट है और ये भी पिछले बारह साल से है। यहाँ के लड़के, यहाँ के आसपास के लोग यहाँ नहाने आ जाया करते हैं इतनी प्रचंड गर्मी में। आप देख पा रहे हैं वहां से ऊपर से लगातार लीकेज हो रहा है, लेकिन इन लोगों से, इन निकम्मे लोगों से ये पाइप ठीक नहीं होता। पूरी दिल्ली धधक रही है, जल रही है, लोगों के पास पीने को पानी नहीं है। संगम विहार, देवली, आप दिल्ली के तमाम ऐसे इलाके जहां पे पानी की किल्लत आप सब लोग मीडिया में देख रहे होंगे, लेकिन इनके विधायक बढ़िया कपड़ा, कुर्ता, टाइट कुर्ता पहन के सीधा आपको प्रेस कॉन्फ्रेंस में नजर आएंगे और उसमें ब्लेम करते हुए नजर आएंगे कि ये हरियाणा ने पानी हमारा रोक रखा जिसलिए दिल्ली में पानी नहीं आता, हमें हिमाचल पानी नहीं दे रहा। लेकिन सच्चाई ये है कि आप सब सामने देख सकते हैं, ऐसे 80 के करीब सिर्फ 3 किलोमीटर पे हमने लीकेज पॉइंट देखा। एक पॉइंट जैसे ये हुआ, एक पॉइंट ये हुआ, और ये सारा पानी अंततः जाके नाले में बह जाता है। ये गरीब के हक का पानी है, ये पानी हर एक मजदूर का हक है जो संगम विहार, देवली, तमाम ऐसे इलाके में रहते हैं, दिन भर मजदूरी करते हैं, लेकिन उनको पानी नसीब नहीं होता। अंत में वो जाके 100 रुपए, 200 रुपए में ड्रम भर के लाते हैं। क्या ये उनके साथ न्याय है? आप तय कीजिए, आप जनता है, आप तय कीजिए। मित्रों।
तो आपने देखा कि जो पानी पीने के लिए होना चाहिए वो लीकेज में जा रहा है। अच्छा, एक बात और है, अभी एक चीज़ और देख लीजिए आप, इनकी खिंचाई तो बड़ी ज़बरदस्त हो रही है, लेकिन इनकी मोटी खाल है, इन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब वीरेंद्र सचदेवा जो हैं, इन्होंने कहा है कि हमने सिर्फ अभी पिक्चर दिखाई है, हरियाणा से जब दिल्ली का पानी पहुंचता है तो अधिक मात्रा में ही होता है, लेकिन मुनक शहर से लेकर के ककौली तक पानी की चोरी हो रही है। निजी टैंकर वहाँ खड़े होकर के पानी चुराते हैं। और दिल्ली में पानी की कमी मूल रूप से दो कारण है, पहला चोरी और दूसरा मिसमैनेजमेंट। और दिल्ली में पानी के पाइप का लीकेज, जैसा कि मैंने अभी आपको दिखाया, एक स्थान पे नहीं है, कई स्थानों पर है, लेकिन केजरीवाल सरकार को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो साफ सी बात है कि उसे दिल्ली की जनता से कोई सरोकार नहीं है। तो ये भी उन्होंने कहा वीरेंद्र सचदेवा ने कि वो पूछना चाहते हैं कि दिल्ली सरकार ने पिछले 10 सालों से क्या आंखें मूंद रखी हैं। तो दोस्तों, ये जो बात बिल्कुल सही है, लीकेज देखिए कितनी है, ये एक स्पॉट है, एक जगह का पाइप है जहां पर आपको 4-5 जगह से लीकेज दिखाई गई है। और अगर पूरी दिल्ली में ही ऐसे पाइप होंगे तो आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी लीकेज हो रही होगी। प्लस टैंकर माफिया, तो दिल्ली की जनता कहाँ से पानी पिएगी? और supremecourt ने टैंकर माफिया और पानी की बर्बादी को लेकर के अब कड़ी फटकार लगाई है, पूछा है कि टैंकर माफिया के खिलाफ सरकार ने अभी तक कदम क्यों नहीं उठाया। और supremecourt ने ये भी कहा है कि दिल्ली में टैंकर माफिया काम कर रहा है, उस पर कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं। अगर दिल्ली सरकार कार्रवाई नहीं कर सकती है तो फिर दिल्ली पुलिस से हम कार्रवाई करने के लिए कहेंगे। और दोस्तों, उसी का ये नतीजा है कि आज आज आप देखिए उस पॉइंट पर पहरेदारी हो रही है जहां से टैंकर चोरी पानी लेके जाते हैं। तो ये एक कैसा साउंड करता है कि पानी की भी पहरेदारी हो रही है कि वहां से पानी कोई चुरा ना ले। अब ये मैंने आपको शुरुआत में बताया ना कि आ, अपनी दिल्ली संभाली नहीं जा रही है, अब बिहार में जा रहे हैं। प्लस आज जो Atishi Marlena ने राघव चड्ढा के साथ जाकर के मुलाकात की है और बाहर आकर के ये शोर मचाया है कि केजरीवाल को बहुत चिंता हो रही है, तो वो चिंता की कोई बात नहीं हुई है। वो बात ये हुई है कि ये जो टैंकर माफिया है, अब इन्हें कैसे सपोर्ट करना है, कैसे इनको छिपाना है, कैसे इनकी सच्चाई को बचाना है ताकि supremecourt इस पे कोई और बड़ा बवाल ना खड़ा कर दे। ताकि अब चूंकि वो कह रहे हैं कि हम पुलिस को लगा देंगे तो कोई ना कोई तो मुंह खोल सकता है ना, तो जो टैंकर माफिया है उनका भी भेद खुलने वाला है। जिस तरीके से शराब घोटाला खुला है, ये आप टैंकर माफिया को छोटा ना समझें, ये शराब घोटाले से भी बड़ा घोटाला होने वाला है। क्योंकि केजरीवाल ने दिल्ली के लोगों को, दिल्ली के लोगों को उन्होंने एक के साथ एक फ्री आ, शराब बांटी, पूरा दारू में डुबो दिया जब उन्होंने अपनी नई पॉलिसी लाए थे। लेकिन आज की तारीख में इतनी गर्मी पड़ रही है और वहाँ के लोग एक एक बूंद पानी के लिए प्यासे तरस रहे हैं। अब आप ये देखिए कि इस सच को जो मेन स्ट्रीम का मीडिया है वो भी इससे आंख बचाए हुए है। क्यों? क्योंकि उन्हें अच्छा खासा विज्ञापन आम आदमी पार्टी दे रही है, तो वो इनकी सच्चाई को क्यों बयान करेंगे। और supremecourt ने यह साफ तौर पे पूछा है कि अगर हिमाचल प्रदेश से पानी आ रहा है तो दिल्ली में पानी फिर कहाँ जा रहा है? इतना ज़्यादा रिसाव, इतनी ज़्यादा लीकेज और इतने ज़्यादा टैंकर माफिया है जो कि पानी बिल्कुल गायब हुआ जा रहा है। और इस पर सवाल भी पूछा है, ये भी पूछा है कि आपने इसके लिए क्या उपाय किए हैं। अब हल्फनामा रखा जाना है तो उसमें क्या कहना है, इसलिए इसलिए Atishi Marlena ने केजरीवाल के साथ मुलाकात की है कि भाई अब इसमें क्या लिखा जाए, आप बताइए टैंकर माफिया को कैसे सेव करना है, कैसे अपनी गर्दन बचानी है। और फिलहाल एक और अपडेट है, वो ये है कि हिमाचल ने कह दिया है कि हम पानी नहीं देंगे आगे, हमारे पास पानी ख़त्म हो चुका है। अब बात और बिगड़ सकती है। फिलहाल दिल्ली पुलिस को एक और काम मिल गया है, वो मिनक नहर पर पहरेदारी का काम कर रहे हैं, जबकि supremecourt ने दिल्ली सरकार को जब टैंकर माफिया के मुद्दे पे घेरा और उसके खिलाफ कार्रवाई के लिए पूछा, तो पहले तो दिल्ली सरकार बहुत सारे बहाने बनाती रही कि टैंकर माफिया पे तो उनका कोई बस नहीं चलता, उनका कोई लेना देना नहीं है, दिल्ली पुलिस उनके कब्जे में नहीं है, तो हम कैसे कहें, कौन रोके। हमेशा जब कोई इस तरीके की बात होती है तो केजरीवाल सरकार का ये कहना होता है कि दिल्ली पुलिस हमारे पास नहीं है, हमें पहले पुलिस दे दीजिए तब हम कुछ काम करेंगे। अब दिल्ली पुलिस वहाँ बाकायदा पहरेदारी कर रही है, लेकिन supremecourt ने दिल्ली सरकार को डांट लगाई है कि अगर आप ये सब नहीं संभाल सकते तो फिर इस पूरे का जिम्मा हम दिल्ली पुलिस को दे देंगे। और अब आप मज़ेदार बात देखिए, इस इतना सब सुनने, इतनी फटकार सुनने के बाद Atishi Marlena ने क्या कहा है कोर्ट में? उन्होंने ये कह दिया है कि ये सब टैंकर माफिया जो हैं, इनका दिल्ली वालों से कोई मतलब नहीं है, ये हरियाणा सरकार की तरफ से ऑपरेट हो रहे हैं। तो ये मतलब चालाकी अब कोर्ट इसका किस तरीके से संज्ञान लेगा, एक आध दिन में इसका पता चल ही जाएगा, तो वो चीज़ भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। लेकिन दोस्तों, मैं आपसे भी जानना चाहती हूँ कि ये सरकार पानी पानी छीन रही है दिल्ली के लोगों से, तो ये क्या उम्मीद करते हैं आने वाले विधानसभा चुनाव में? क्या इन्हें कोई आ, इनके साथ कोई खड़ा होगा? इन्हें कोई अपनी अपनी राय देगा? इनके साथ इन्हें कोई अपना मत देगा? शायद शायद यही सोच करके जो है Sanjay singh बिहार की तरफ भाग रहे हैं, लेकिन उन्हें क्या लगता है कि बिहार में उन्हें कुछ मिल जाएगा? ये सिर्फ एक नाटकबाजी है और Sanjay singh ये सब करके केजरीवाल के लिए जो है, केजरीवाल की जड़ों में मट्ठा डाल रहे हैं और अपने लिए ज़मीन तलाश रहे हैं, ज़मीन तैयार कर रहे हैं। लेकिन अगर उन्हें जरा भी बुद्धि हो तो वो दिल्ली के लोगों की प्यास बुझाए, किसी तरीके से दिल्ली के पानी को इन टैंकर माफिया से बचाएं, तब कोई बात हो सकती है, अन्यथा इनका सूपड़ा विधानसभा के चुनाव में भी साफ होगा, इतना तय है। तो दोस्तों, आपने मेरे साथ ये वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने मेरे साथ पूरा वीडियो देखा और अगर आपको मेरे कंटेंट पसंद आ रहे हैं, मेरा चैनल पसंद आ रहा है, तो प्लीज़ आप मुझे बताइएगा ज़रूर एंड बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और चैनल को subscribe कर लीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, इस पे अपनी टिप्पणी भी ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि ये जनता से जुड़ा हुआ मामला है, ये जनता की प्यास से जुड़ा हुआ मामला है। आपका कुछ भी कहना मुझे भी गाइड कर सकता है और जो आ, मेरा चैनल देख रहे हैं वो भी आपके कमेंट्स के थ्रू होकर के गुजरेंगे, उन्हें भी कुछ पता चलेगा। तो दोस्तों, अभी के लिए इतना ही। आप अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें, खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, जय भारत।